दीखे जी आज के स्वीडियो में हम बिल्ड स्किल की तरफ से आने वाले वोशिंग मशीन के एक मल्टी प्रपस ट्रोली स्टेंट का कम्प्रीटली अन्बोक्सिंग और रिव्यू लेकर आये हैं यह हमने अपनी ज़रुत के लिए परचीज किया था तो हमने सोचा क्यों ना आपके साथ भी इसका एक छोटा सा रिव्यू शेयर किया जाए देख सकते हैं इसे हमने परचीज किया था एमेजोन से और अगर मैं ओडर ड्रियल में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह तकरीबन मुझे मिला 999 रुपे का और इस पर मुझे तकरीबन 25 रुपे का इंस्टेंट डिसकाउंट मिल गया तो यह मुझे टोटल 974 रुपे का लगा यहाँ पर कुछ दोस्तो हमें इस तरह का इसका बॉक्स पैक मिला जिस पर लिखा हूँ है मैक्सिम मशीन वेट कैरिंग कैपेसिटी कुछ पॉइंट दूसरा है इजी मुवमेंट और तीसरा है जैक फोर स्टेबिलिटी एंड वाइब्रेशन एब्जोर्बेशन वहीं पर दोस्तो बॉक्स के बैक साइड के और वो सभी प्रोड़क्ट मैंशन किये गए हैं जो बिल्ड स्किल मैनिफेक्चर करता है अब चले दोस्तों बॉक्स को उपन करते हैं और देखते हैं क्या कुछ इस बॉक्स के अंदर हमें देखने को मिलता है बॉक्स को हम उपन करते हैं तो सबसे पहले तो हमें यहां पर एक ये पेपर मिलता है यानि कि हमारा एक वालिट रोलर अगला यहांपर दोस्तो हमें मिलती है एक interaction manual यानि एक निर्दिश पुछती का जिसमें इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है और साथ में इसे किस तरह से आप इस्तमाल में ला सकते हैं और क्या क्या इसके इस्तमाल हो सकते हैं उन सभी के बारे में भी पूरी जानकारी दी गई है तो ये काफी knowledgeable है और ये हमें multi purposes है किस तरह से इस्तमाल करना है वो उसके बारे में जानकारी देती है interaction मैंनों को excited करते हैं और box की और बढ़ते हैं तो इसके अंदर lastly हमें मिलता है हमारा stand चलिए दोस्तों इस टेंड को बाहर निकाल लेते हैं तो यहां पर दोस्तों इसे हमने box से बाहर निकाल लिया है और यहां पर दोस्तों सबसे पहले जो इसकी quality है तो इसकी manufacturing के अंदर दोस्तो iron का इस्तमाल किया गया है यानि कि पूरा जो stand है आपका लोहे का होने वाला है यहाँ पर दोस्तो आपको चार वहील मिलते हैं इसके यानि चार पईये हैं और इसे के साथ इसमें jack system भी मिल जाता है तो इसके बारे हम आगे discuss करेंगे तो यहाँ पर दोस्तो आप देखिए यह जो stand है कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है और इसमें दोस्तो क्या है कि आपको चार उपर की तरफ rubber grip देखने को मिलती है यह वाली जिन से क्या है कि आप इस पर अगर washing machine रखते हैं फ्रीज रखते हैं तो वो एक अच्छी grip बनाता है और फिसलता नहीं है यहाँ पर दोस्तो फरेंट में आपको builder skill की branding मिल जाती है और यहाँ पर आपको चार दिये गए हैं यहाँ पर screw जिनकी मदद से आप इसे दोस्तों खोल सकते हैं और इसका size increase कर सकते हैं और एक बार size fix कर देने के बाद में आप इसका वापस से size adjust करके इन्हें tight कर दीजिए जैसे कि क्या है कि मैं इन सभी को खोल लेता हूँ जैसे कि इसका total size है वो दिखाता हूँ इसके बाद से आपने एक बारी से खोल लिया इसके screws को इसके बाद से आप इसे जितना भी आपको length इसकी बढ़ानी है चोड़ाई बढ़ानी है वो बढ़ा लीजिए अपने product के कोड़ी यह फिर और फिर आपको इसकी लंबाई बढ़ानी है तो आप क्या कर सकते हैं इसे आप जैसे vertically बढ़ा सकते हैं उसी तरह से horizontally भी यह इसकी size है जो की length बढ़ जाती है यानि कि आपको चाहे fridge के लिए इस्तमाल में लाना हो, washing machine के लिए लाना हो और भी यानि कि एक multi-purpose stand होने वाला है यहां पर दोस्तों अपना एक बारी size fix कर लिए उसके बाद में कामें ले सकते हैं एक आपको यहां पर यह एक jack system मिल जाता है इसमें आपको इस pin को निकालना है इसके बाद से जहां पर भी आपको product रखकर इसे fix कर देना है और इसके बाद से इसे आपको आपस से pin को लगा देना है यह stand दोस्तों बहुत ही easy to use है आप बड़े ही आसानी से इसे अपने काम में ला सकते हैं यह था दोस्तों इस stand का completely छोटा सा review video अगर यह आपको purchase करना है तो description में आपको Amazon का link मिल जाएगा आप ले सकते हैं वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like करें आगे हमारे वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में कोच और नहीं update के साथ में thank you so much guys take care and bye bye